नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का मेरे चैनल पे स्वागत है। दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूं कि लास्ट वीडियो जब मैंने पोस्ट किया था उसमें बताया था कि आपका जो माउस का कर्सर है वो हाईलाइट करने के लिए आपको एक अलग से ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा जिसके थ्रू आप अपने कर्सर को हाईलाइट कर सकते हैं। बट मैं आपको आज बताने वाला हूं इस वीडियो में कि आपके पास आपके लैपटॉप या फिर पीसी में इनबिल्ड एक ऐसा ऑप्शन होता है जहां पे जाने के बाद आप माउस के कर्सर को आप हाईलाइट कर सकते हैं, उसकी साइज़ को, जो उसकी आइकॉन है उसको आप बड़ा कर सकते हैं और उसकी कलर को चेंज कर सकते हैं। सो गाइस, इसी के बारे में बताना हूँ। दोस्तों चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा क्योंकि सब्सक्रिप्शन यूट्यूब की तरफ से बिल्कुल फ्री है, इसके चार्जेस जो है नहीं लगते। लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ बिना देरी किए। तो देखिए, सबसे पहले आपको आपको आपके जो पीसी या लैपटॉप की स्क्रीन पे आ जाना होगा और आपको सर्च बार में जाके यहाँ पे टाइप करना होगा माउस। ठीक है, जैसे ही माउस टाइप करेंगे आपको यहाँ पे आ जाएगा ऑप्शन माउस की। तो इस पर माउस की वाले पे या फिर यहाँ पे सॉरी माउस सेटिंग वाला जो ऑप्शन है आपका, माउस सेटिंग पे क्लिक करेंगे और क्लिक करते आपकी सेटिंग जो है पेज वो ओपन हो जाएगा। अब थोड़ा सा यहाँ पे देखिए नीचे ब्राउज करेंगे, यहाँ पे ब्राउज करने के बाद आएंगे एडिशनल माउस सेटिंग के नीचे जस्ट लिखा है Mouse Pointer. सो हमें Mouse Pointer पे क्लिक करना है और उसके बाद देखिए यहाँ पे ऑलरेडी देखिए मैं आपको दिखाता हूँ कि जब भी मेरा माउस था वो यहाँ पे एकदम छोटा सा था और यहाँ पे एकदम वाइट्स में था इस तरीके से। अब इस तरीके से वाइट था इसमें क्या आइडेंटिटी नहीं हो पा रही थी कि माउस मेरा है किधर, लेफ्ट है राइट है, कहाँ जा रहा नहीं पता। तो मैंने माउस को कर्सर को क्या किया, बड़ा किया थोड़ा सा होल्ड करके, और आपको चाहिए तो ब्लैक रख लीजिए, आपको चाहिए तो यहाँ पे बॉक्स वाला रख लीजिए, थोड़ा सा डार्क हो जाएगा। और यहाँ पे चाहिए तो कलर, कलर में चाहिए तो यहाँ पे अलग अलग कलर है, तो आप जो आप अपनी पसंद के कलर के हिसाब से रख सकते हैं। अगर इनमें से भी अगर आपको अलग चाहिए तो यहाँ पे चूज़ अनदर कलर्स में सेलेक्ट करेंगे, यहाँ प्लस आइकॉन पे, तो आपको इस तरीके से कलर आ जाएंगे। जो भी आपको चाहिए यहाँ पे सेलेक्ट करिए, उसके बाद यहाँ पे डन कर दीजिए। जैसे मान लीजिए रेड चाहिए मुझे, रेड करने के बाद यहाँ पे रेड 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 मैंने सेलेक्ट किया, उसके बाद यहाँ पे डन करके डन कर दूंगा। तो अभी देखिए मेरा रेड में हो गया। ठीक है, तो इस तरीके से आप अपने माउस का कलर जो है चेंज कर सकते हैं और बहुत ईजी तरीके। अब दूसरा मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे जो माउस का ऑप्शन था मैंने आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे जब माउस सेटिंग हम गए थे यहाँ पे, तो यहाँ पे माउस सेटिंग Mouse Pointer के नीचे जस्ट माउस मल्टीपल डिस्प्ले लिखा है यहाँ पे, उसके ऊपर देखिए Mouse Pointer लिखा है। यहाँ पे Mouse Pointer में जाएंगे तो यहाँ पे नीचे थोड़ा ऑप्शन आएंगे और टच करके यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे देखिए स्पीड के लिखा है Mouse Pointer Speed. जनरली क्या होता है देखिए स्पीड बार बार आपको खींचना पड़ता है, तो वो क्या अभी माउस स्पीड में आप देखेंगे तो यहाँ पे देखिए मीडियम मैंने रखा है। अगर आप ये मैं यही लेफ्ट करता हूँ तो मेरा माउस धीरे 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 खींच के आएगा। अगर मैं यहाँ इसको माउस पकड़ता हूँ और इसको फुल करता हूँ, जैसे कि एक बार जैसे मैं स्लाइड करूँगा तो मेरा फटाक से माउस का कर्सर लेफ्ट राइट जिधर भी आप ले जाते हैं ले जाए। अब देखिए मैं इसको जैसे सेलेक्ट किया, अब यहाँ पे देखिए मैं क्या कर रहा हूँ तो एक बार में नहीं ले जाता, इसको बहुत तीन चार बार मुझे खींचना पड़ रहा है। तो ये क्या करेंगे, इसको थोड़ा मीडियम में रखें क्योंकि ज़्यादा फास्ट भी अच्छा नहीं है वो कि आपका लेके जाना है। यहाँ पे आप फास्ट किए तो चला गया, निकल गया आगे।
तो आपका जो माउस का कर्सर है ये मीडियम पे रहने दीजिए और पॉइंटर तो हाईलाइट मैंने आपको बता दिया हूँ। तो गाइस इसी तरीके से आप अपने पॉइंटर को सेटअप कर सकते हैं और इसके लिए कोई अलग से आपको सॉफ्टवेयर की ज़रूरत नहीं है। आपके जो लैपटॉप में इनबिल्ट है आप उसको खाली इनेबल आपको करना है बस। तो गाइस अगर चैनल पर हमारे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा, क्योंकि मैं इसी तरह इन्फॉर्मेशन वाले वीडियोज़ जो है आप लोग के लिए बना के लाया करता हूँ। चलिए जल्द से जल्द मिलेंगे नए वीडियो, तब तक लाइक करिए, शेयर करिए। मिलेंगे एक नए वीडियो में, तब तक बाय बाय।